हेलो दोस्तों मैं वानिल सिंगानिया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इजी सॉप्ट्रियस दोस्तों यदि आप वर्ट्सप चलाते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वर्ट्सप में कैसे अपना खुद का कीवरिड या सॉठटकट कैसे बना सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं वार्ट्सप यहां से किसी भी चैट को शलेट कर यहाँ पर चैटर बॉक्स पर क्लिक करेंगे दोस्तों यदि आपके WhatsApp की बोर्ड में इस टाइप का आइकन बने है तो इस से इंस्टॉल करने के बाद आपके WhatsApp में कुछ इस टाइप के आइकन बन जाएंगे चलिए अब मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे आप अपको बता कर सकते हैं कि अभी तक कितने मैसेज को कॉपी किया है तो यहां पर दिखिए इस टाइप के आइकन बने है इस पर क्लिक किजिए क्लिक करने के बाद इतने सारे option आपके सामने हैंगे यहां से click कर दिए clipboard तो दोस्तों यहां से देख सकते हैं बहुत सारे message आ रहे हैं इसका मतलब मैंने इतने सारे message को copy किया है अब मैं आपको बता रहा हूं कि आप अपना खुद का keyword कैसे बना सकते हैं तो यहां पर दिखे लिखा है create new इस पर click करेंगे click करने के बाद यहां पर दो text box आएंगे सबसे पहला है content और जो दूसरा है वह है shortcut तो content में हम type करते हैं good morning माल लिजे इस message का हम को shortcut बनाना तो मैं यहां shortcut पर click करता हूं यहां पर type कर दूँग जी है यहां से save कर देंगे तो दोस्तों यहां जितने भी हम shortcut बना रहे हैं यह मत सूचिए कि बस यह जब तक WhatsApp उपनत तभी तक काम करेगा यह हमेशा काम करेगा आपके WhatsApp में चलिए और भी try करते हैं यहां से जाएंगे यहां से clipboard पर create new पर और यहां पर content देते हैं how are you मालीजी इस sentence को हमको shortcut में convert करना तो यहां पर shortcut देते हैं HRY यहां से save कर देंगे अब practically मैं बता रहा हूं कि इसका use आप कैसे कर सकते हैं तो यहां पर type कर दिजिए HRY तो दोस्तों यहां से देख सकते हैं आ गया है इस पर click करेंगे हम और send कर सकते हैं अब में आपको बता रहा हूं कि इसको यहोदी आप delete करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए आपको type करना होगा यदि आप shortcut में convert करना चाहते हैं तो इस features का आप आसानी से यहां से यूज कर सकते हैं दोस्तों यदि यह वीडियो आपको पसंद आ है तो please like किजिए comment किजिए share किजिए thanks for watching